एचसीजी कैंसर सेंटर ने भारत में कैंसर उपचार के नए कॉन्सेप्ट को लेकर पहली नेक्सजेन 2023 कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया।
इस कॉन्फ्रेंस में विदर्भ, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ क्षेत्रों के 400 से ज्यादा डॉक्टरों ने भाग लिया। इस कार्यक्रम को ऑन्कोलॉजी के क्षेत्र में लेटेस्ट एडवांसमेंट को अपग्रेड करने के उद्देश्य से डिजाइन किया गया था। सम्मानित अतिथि और वक्ता डॉक्टर बी एस अजय कुमार, कार्यकारी अध्यक्ष health care global enterprises limited थे। यह कॉन्फ्रेंस कैंसर उपचार, अत्याधुनिक चिकित्सा प्रौद्योगिकी, रोग पैटर्न में बदलाव और तकनीकी प्रगति, डेटा के महत्व और नैदानिक परिणामों का आकलन करने आदि में महत्वपूर्ण विकास पर केंद्रित था। कैंसर के इलाज पर एचसीजी का दृष्टिकोण पहली बार में ही सही तरीके से उपचार करने का है, जहां हब एंड स्पोक मॉडल का एकीकृत इस्तेमाल और उन्नत प्रौद्योगिकियां सर्वोत्तम उपचार में सक्षम बनाती है। इसके अतिरिक्त कॉन्फ्रेंस में कैंसर रिसर्च को एक विशाल क्षेत्र के रूप में दर्शाया गया, जो हर साल उल्लेखनीय सफलताओं का गवाह बनता है। ये उन्नत इनोवेशन जीवन की गुणवत्ता से समझौता किए बिना सटीक निदान, रोगी केंद्रित उपचार विकल्प और दीर्घायु सुनिश्चित करते हैं। सटीक चिकित्सा और प्रतिरक्षा, oncology, genome wide sequencing, big data analytics और ट्यूमर इम्यून माइक्रो एनवायरनमेंट पर उन्नत शिक्षा में उल्लेखनीय प्रगति सहित कैंसर उपचार की दुनिया में अलग-अलग प्रगति पर विस्तार से चर्चा की गई। Health care global enterprises limited के कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर बी एस अजय कुमार ने कहा, स्वास्थ्य सेवा में टेक्नोलॉजी एक महत्वपूर्ण संबल है और यह मेरा दृढ़ विश्वास है कि इन परिवर्तनकारी टेक्नोलॉजी की पूरी श्रृंखला आज मानवता के सामने आने वाली कई प्रमुख चुनौतियों का समाधान करने में मदद कर सकती है। एचसीजी में हमारा मुख्य ध्यान उन्नत टेक्नोलॉजी, निरंतर रिसर्च और इनोवेशन को अपनाने के माध्यम से रोगी केंद्रित और मूल्य आधारित कैंसर देखभाल प्रदान करने में निहित है। व्यक्तिगत और सटीक कैंसर उपचार प्रदान करने के हमारे प्रयास के एक अभिन्न अंग के रूप में हम एचसीजी मिलाप 360 पुल अभियान में मिलाप के साथ सहयोग करके प्रसन्न हैं। यह इस बात को सुनिश्चित करने के लिए बहुत जरूरी पहल है कि आर्थिक रूप से वंचित रोगी गुणवत्तापूर्ण कैंसर देखभाल से वंचित न रहे। इस कार्यक्रम में एचसीजी ने क्राउड फंडिंग एनजीओ एमआईएलपी के साथ हाथ मिलाया और कैंसर के उपचार की आवश्यकता वाले जरूरतमंद बच्चों, विशेष रूप से बोन मैरो ट्रांसप्लांट के लिए एचसीजी मिलाप 360 पुल अभियान शुरू किया। यह व्यक्तिगत फंड रेजिंग के बजाय पूल फंडिंग होगी। इस प्रकार एक पूल के रूप में जुटाई गई राशि से रोगियों की अधिक महत्वपूर्ण संख्या में मदद मिलेगी। इस साल का लक्ष्य वंचित बच्चों की मदद के लिए 2 करोड़ रुपए जुटाने का है।
Uh, I'm Doctor Ajay Kumar. I'm an oncologist and also chairman of HCG Group of Hospitals. Today we are having a scientific meeting, uh, about cancer, and, um, Why it's so important to treat cancer the right way first time. And HCG is the largest group of uh, hospitals in India today with 23 centers, and we have 400 oncologists. Nagpur is one of the primary sites. We are talking to a group of doctors in uh, Nagpur to understand about onc- about cancer care, how it has progressed, even in advanced cases, how we've properly treated cancer the first time, you can get good results. And we know cancer is a chronic disease now, if properly treated. It is no different from diabetes or blood pressure. But in the past, we talked about cancer, terminal case, stage 4, because people did not live that long because we did not understand cancer. Today, as we understand cancer, do research, academics, which we do in HCG, we are able to better treat cancer the first time and get long-term good results and with good quality of life. This is what we are going to convey to the doctors and so show our own HCG data to the doctors where we have done data in breast cancer and head and neck cancer, where our outcome is actually better than best of centers in the world. So today, research is very important, data collection is very important. If we do properly, we can be leaders in the world. And we are going to bring high technology. We already have high technology in Nagpur. We are going to bring multidisciplinary clinic, more technology to make Nagpur a center of excellence and also not deny treatment to anyone. You know, we have a system where we do crowdfunding, and also with foundation, we want to make sure everybody, rich or poor, are treated the same way, because cancer doesn't know rich and poor. Right way the first time, with 400 oncologists, multidisciplinary clinic, that is what we want to provide to our patients. And particularly we are interested in Nagpur because Nagpur is the center of India. And here we want to establish center of excellence so the people can benefit a lot from this. Yeah, we have uh, about 23 centers across India, one in Nairobi, and we see nearly one lakh twenty thousand cancer patients annually. Largest group in the world, I can say today. Yeah, I think the public message is we should not fear cancer. A cancer should fear us. If we really treat cancer the right way first time, do not fear. Early warning signs of cancer, very important, and make sure you get routine checkups so that we can identify early and treat. Of course, prevention is better than cure. Non-smoking, not chewing tobacco, and even banning tobacco will help a lot. You should help us in participating this so we can really conquer cancer the right way.
Camera person Akhilesh Bhardwaj के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, Nagpur.